पाकिस्तान लपुपामुक्ती लपुपामुक्ती जम्मु कश्मीर को लेकर आज काफी एहम दिन है PM मोधी के अगवाई में बैठक होने जा रही है जिसमें जम्मु कश्मीर के राजनीदिक भविश्य पर restन किया जाएगा धारा 370 को हटाने के बाद ये केंदर सरकार की सबसे बड़ी राजनी तिक पहल है पीम मोधी के साथ होने वाली बैठक से पहले जमू कश्मीर, बीजेपी के नेता, रविंदर रेना, कविंदर गुपता, निर्मल सिंग, बीजेपी दफ्तर पहुंच चुके हैं और वो यहाँ बीजेपी अध्यक्ष जेपी नेटा से मुलाकात कर रहे हैं इसके अलावा, पीम मोधी द्वारा भुलाईगी बैठक में हिस्सा लेने के लिए जमू कश्मीर के नेता, नई दिल्ली पहुंच चुके हैं बुधवार से ही नेताओं का दिल्ली आना शुरू हो गया था, जिसमें जमू कश्मीर की पूर्सिया महभूबा मुफ्ती भी शामिल रही पीम मोधी की इस एहम मीटिंग से पहले जमू कश्मीर में भी हलचल तेज हो गई है, राज्य में 48 घंटे के लिए अलर्ड चारी कर दिया गया है, लाइन ओफ कंट्रोल पर भी नजर पैनी कर दी गई है, वहीं जरूरत पढ़ने पर इंटरनेट की सुविधा पर भी रोक लगाए जा सकती है, क्योंकि पीम मोधी की मिटिंग से पहले ही कल आतंक वादियों ने एक बार फिर से हमला किया था, वहीं दूसरी तस्वीर भी आपको देखनी चाहिए, कि जम्मू में डोगरा फ्रेंट की और से जम्मू कश्मीर की पूर्शिय महभूबा मुफ्ती के ख करें और सब के साथ करें और पाकिस्तान के साथ भी करें बासिसी के विरोध में है वहा मुफ्ती के खिलाफ जम्मू में नारे बाजी की गई, उन्हें तिहार जेल में भेजने की मांग की गई और ये परदर्शन उस वक्त हो रहा है जब आज 3 बजे एपीम मोधी जम्मू कश्मीर को लेकर अहम मेटिंग करने वाले हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से महभूबा मुफ्ती को जेल भेजने के लिए मांग की जा रही है परदर्शन कारियों का साफ कहना है कि ये पाकिस्तान की भाषा बोलती है इनने दिल्ली नहीं तिहार जेल भेज दिया जाए आज का परदर्शन जो स्टेक ओल्डर में बूबा मुफ्ती ने पाकिस्तान को बनाया है और हमारा पुलीस का एक भाई जैस के लोगों ने जिसको गोली मार दी है और हबा कदल के अंदर एक गोली मारी है उसका बदला वो बाला कोट एक बार फिर आप यहां करो और वो बाला देखना होगा कि आज होने वाली इस मिटिंग में पीम मोधी क्या बड़ा फैसला करते हैं तो आप ऑप इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहे है हेडलाइन्स इंडिया के साथ झाल झाल